कैसे हो आप आप सब बहुत अच्छी होगे मस्त होगे और सुस्त होगे और यह देखिए आज हमारे विशाखा पटनम में बहुत तीस बारिश होई है और हो रही है और ऐसा सुहाना मौसम हो रहा है आप आपको अच्छा लगेगा एंच्वाई कीजिए और बनी रहे है मेरे ब्लॉग में यह देखिए हमारे पेड़ पौधे भी इश्णान कर चुके हैं बारिश के बर्शा के पानी से जल से और यह देखिए मैंने जूम कर दिया है आपको बादल दिख रहे होंगे दिख रह सारा में घर और आसमान में बादल है श्रावण मास चल रहे हैं पूरा सावन दिख रहा है और यह देख लीजिए लाइक शे सब्सक्राइब कीजिए का जो न्यू जुड़े हैं बेल आइकन को प्रिस करना ना पुलिएगा ताकि आपको न्यू नोटिफिकेशन्स मिलती र पी इसनान भी कर लेते हैं और उनमें जान भी आ जाती है यह देखिए लाइक शेल सब्सक्राइब कीजिए का और नीचे आम का पेड़ लगा हुआ है और या नीम का पेड़ यहाँ पे जो नीम के पेड़ की जस नीचे मिट्टी मिट्टी से दिखरी है ना ओए यह बिल है जब हमारी नाग पंचमी आती है ना नौर्थ साइड वाली उसके 25 बीस पचीज दिन बार यहां साउथ में नाग पंचमी मनाते हैं हमारे वाली नाग पंचमी नहीं बनाए जाती उसके अगले तो यहां पे बहुत भीड लगे रहती है नगाडे डोल नगाडे बसते शेनाईयां बसती है और यहां पे पूजा होती है नाग दिपता के घर की यह जो मिट्टी मिट्टी दिख रही है मेरे फिंगर जो आप देख रहे हो यह नाग दिपता का घर है ठीके गाईस सावन चल रहे है इसलिए मैंने सोचा आपको यह नाग दिपता के बारे बता जै शीरादी किष्णा जै शीमना रहें जै तुल शीमा तकी